Hi friends, welcome back to my channel Mamta's way. I am Mamta. कैसे हैं आप सब? I hope आप जहाँ कहीं भी होंगे स्वस्थ होंगे, सुरक्षित और खुशहाल होंगे। तो चलिए आज हम नॉर्थ इंडिया का सबसे मशहूर पराठा आलू पराठा बनाएंगे। और आलू पराठा सबका बहुत फेवरेट होता है। ऐसे तो हम कई तरीक़ों से पराठा बनाते हैं, अलग-अलग तरीक़ों से स्टफिंग करके, लेकिन सभी का एक ही सबसे फेवरेट होता है, वो है आलू पराठा। तो आज हम आलू पराठा बनाएंगे। अगर मेरी आलू पराठा की रेसिपी अगर आपको पसंद आती है तो प्लीज़ आप मेरे वीडियो के नीचे लाइक का बटन क्लिक कर दीजिएगा। सब्सक्राइब करना तो बिल्कुल भी मत भूलिएगा। Let's start.
और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए, जिससे मेरे वीडियो के जो ही न्यू अपडेट्स है आपको सबसे पहले मिले। और देखिए मैंने आलू पराठा बना के रेडी कर दिया है, बहुत टेस्टी लगता है। नाम है आलू पराठा, लेकिन इसकी स्टफिंग जो है बहुत आसान नहीं है। तो चलिए हम देख लेते हैं कि इसके लिए मैंने क्या-क्या लिया है। तो सबसे पहले मैंने तीन कप ये गेहूं का आटा ले लिया है और ये सॉल्ट मैंने ले लिया है वन स्पून, और ये है ajwain. आप चाहें तो ajwain डालें, इसका टेस्ट बहुत अच्छा होता है, ज़रूर डालें। और ये Cooking oil मैंने लिया है वन बाई फोर कप आटे में डालने के लिए, जिससे पराठा जो है बहुत ज़्यादा सॉफ्ट होता है। तो अगर पसंद है तो डालिए, नहीं तो उसके बिना भी आप बना सकते हैं। और इधर मैंने मसाला बनाने के लिए दो Greenchilli ले ली हूँ chopped करके, एक लह और दस बारह लहसुन को मैंने ग्रेट कर लिया है और अदरक को भी मैंने ग्रेट कर लिया है, थोड़े से अदरक को। और ये एक बड़ा सा ऑनियन मैंने chopped कर लिया है और थोड़े से Coriander लीफ को भी मैंने chopped करके ले लिया है मसाले बनाने के लिए, स्टफिंग के लिए। और ये घी है, अगर आप चाहें तो रिफाइंड या घी कुछ भी ले सकते हैं। और यहाँ मैंने आठ से दस पोटैटो ले लिया है, बॉयल करके अच्छे से इसको मैंने इसके छिलके उतार लिए हैं। और यहाँ मसाले में मैंने धनिया जीरे का पाउडर ली हूँ वन टीस्पून और हल्दी पाउडर हाफ टी स्पून और red chilli powder, Kashmiri red chilli powder है वन टीस्पून कलर के लिए थोड़ा सा। और ये है aamchur powder one teaspoon, salt taste के अकॉर्डिंग। और ये सो ये है Chart masala, थोड़ा सा मैंने लिया है खट्टा के लिए। और ये Garam masala one by half teaspoon. तो चलिए हम सबसे पहले आटे को गूँथ लेते हैं, क्योंकि थोड़ा सा मैंने सॉल्ट डाल दिया वन स्पून। और यहाँ पे मैं ये ajwain को डाल के और साथ में मैं आटे को पहले नीड करके रख लूँगी, जिससे आटा हमारा जो है थोड़ा सा सॉफ्ट हो जाए। और इसको दस से पंद्रह मिनट के लिए मैं रेस्ट करने के लिए छोड़ दूँगी और अच्छे से मिक्स कर लूँगी इन सभी चीज़ों को सबसे पहले।
तो ये इसकी आलू पराठा बोलने में इजी है कि आलू पराठा, लेकिन इसकी स्टफिंग सबके लिए आसान नहीं है। जो जानता है उसको आसान लगता है, लेकिन इसकी स्टफिंग उतनी इजी नहीं है जितना कि हम सोचते हैं। तो इस तरीके से हम सॉफ्ट आटा, नरम आटा इसको गूँथ लेंगे, ज़्यादा हार्ड नहीं रखेंगे। नरम रहेगा तो पराठा भी हमारा सॉफ्ट होगा और फटेगा भी नहीं हमारा पराठा स्टफिंग करते टाइम। और यहाँ पे मैंने टू टेबल स्पून मैंने रिफाइंड ऑयल ले लिया है मसाला बनाने के लिए। और आलू को मैं ग्रेट करके डालूँगी, जिससे कि आलू हमारा जो है चंक्स रहेंगे तो पराठे हमारे फटने लगेंगे। अगर आपके आलू थोड़ा नरम है तो हाथ से भी अच्छे से मसल मसल के आप उसको तोड़ लीजिए, मैश कर लीजिए। और अगर वो पहले से बॉयल्ड है तो उसको थोड़ा सा ग्रेट ही कर लीजिए, जिससे फटेंगे नहीं। और सॉल्ट को पहले ही ऐड कर लीजिए, कढ़ाई में थोड़ा इजी नहीं होता उसको ऐड करके चलाना। और यहाँ पे अदरक और लहसुन को मैंने ऐड करके थोड़ा सा मैं इसका जो रॉ टेस्ट है वो निकल जाएगा, इसलिए थोड़ा सा सबसे पहले इसको मैं फ्राई कर लूँगी। और इसको अच्छे से थोड़ा कुछ सेकंड्स के लिए हमें फ्राई करना है, बहुत ज़्यादा नहीं। और फिर मैंने जो ऑनियन को chopped करके रखा था उसको भी मैं ऐड कर दूँगी और इसको भी मैं गोल्डन ब्राउन होने तक अच्छे से थोड़ा सा फ्राई कर लूँगी। और यहाँ पे मैंने chopped करके जो Greenchilli रखा था उसको भी मैंने ऐड कर दिया। और इन सभी चीज़ों को मैं, मैं साथ में मिक्स करूँगी। थोड़े से सॉल्ट के साथ आप फ्राई करिए, थोड़ा फास्ट हो जाता है ये प्रोसेस, तो सॉल्ट ज़रूर ऐड करिए ऑनियन के साथ। और फिर मैं Red chilli powder को ऐड कर दूँगी और ये हल्दी पाउडर को भी मैं ऐड कर दूँगी, ये धनिया जीरे का पाउडर। इन सभी चीज़ों को मैं अच्छे से थोड़ा सा फ्राई कर लूँगी, जले ना, क्योंकि यहाँ पानी नहीं है तो जल भी सकता है। और फिर मैंने आलू को जो बना के मैश करके रखा है, इसमें मैंने ऑलरेडी सॉल्ट ऐड कर दिया है। और इन सभी चीज़ों को मैं फ्राई कर लूँगी। आप चाहे तो ऐसे मसाला कच्चा भी बना के उसमें स्टफिंग कर सकते हैं। और ये गरम मसाला मैंने ऐड कर दिया और ये Chart masala और aamchur powder. अगर aamchur powder नहीं है तो आप यहाँ पे अचार भी, घर का बना हुआ अचार, रेडीमेड रेडीमेड अचार मत लीजिएगा, उसको भी तोड़ के छोटे-छोटे टुकड़ों में डाल सकते हैं। और थोड़ा सा धनिया पत्ता को मैंने डाल के और इसको अच्छे से फ्राई कर लूँगी। आप चाहे तो कच्चा भी स्टफिंग कर सकते हैं, लेकिन थोड़ा सा स्टफिंग को आप फ्राई कर लेंगे, इससे टेस्ट जो है बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है। तो इसलिए आप इसको फ्राई करने के बाद ही बनाइए। और मैंने इधर स्टार्ट कर दिया बनाना। तो फर्स्ट प्रोसेस मैं देख लेती हूँ, सबसे पहले हमें क्या लेना है। तो मैंने सूखा आटा और स्टफिंग और आटे को ले लिया है और पहले प्रोसेस को मैं दिखाती हूँ। मैं चार तरीके के यहाँ पराठा आपको सिखा मतलब बताऊँगी मैं कैसे स्टफ़ करती हूँ। चार तरीके से जो आपको इजी लगे उस तरीके को आप अपनाइए, जो जिससे आप अच्छे से स्टफिंग कर सकते हैं। तो यहाँ पे सबसे पहले मैंने एक रोटी बना के उसमें जितना ही ज़्यादा आलू के पराठा में स्टफिंग ज़्यादा होता है तो पराठा जो है और टेस्टी लगता है। और इसको मैंने रोटी बना के और फिर इसको स्टफ़ करके मैंने फोल्ड कर लिया और फिर मैं इसको हाथों के सहारा से थोड़ा सा मैं गोल कर लूँगी और इसको मैं एक राउंड शेप में मैं आलू पराठा ज़्यादा मोटा अच्छा नहीं लगता, पतला ही बनाइए, वो ज़्यादा अच्छा लगता है। और फिर मैं इसको इस तरीके से थोड़ा सा उसमें का स्टफिंग हमें दिखना चाहिए, थोड़ा सा ये ट्रांसपेरेंट टाइप से दिखने लगे। और फिर मैं सेकंड मेथड आपको बता रही हूँ। और सेकंड के लिए सबसे पहले मैंने एक रोटी बनाकर रेडी कर लिया, बड़ी सी रोटी। और इस जिसको नहीं आता स्टफिंग करने उसके लिए है, तो वो रोटी पे रख लेगा। रखने के बाद स्टफिंग को रख दी मैं और अच्छे से चारों बगल से इसके एजेस को हमें बंद कर लेना है। और फिर इसको दबा दबा के हमें राउंड शेप में उसको अच्छे से थोड़ा सा राउंड शेप दे देना है इसको हमें। और फिर मैं इसको भी बड़े से रोटी के शेप में आकार में इसको थोड़ा सा पतला ही बेल लूँगी। और इस तरीके से हमारा मसाला जो है थोड़ा दिखना चाहिए हल्का सा। और मैं थर्ड प्रोसेस के तरफ हम लोग चलते हैं। तो दो रोटी को सबसे पहले मैंने छोटी छोटी दो रोटियां हमने बना ली। और जो ही प्रोसेस आपको अच्छा लगे, जो ही तरीका बनाने का, तो आप वो तरीका आजमाएं और उस तरीके से स्टफिंग करें, क्योंकि सभी को नहीं आता स्टफिंग करने आलू पराठा का। अगर आटा सॉफ्ट रहेगा तो वो कभी फटेगा नहीं और भी टेस्टी बनेगा आपका आलू पराठा। और सेकंड रोटी को मैं उसके ऊपर से अच्छे से कवर कर दी और उसके एजेस को थोड़े से सूखे आटा के सहायता से उसको बंद कर लीजिए। और फिर थोड़ा सा दबा दबा के चारों बगल जो है स्टफिंग आपकी चली जाए, चारों बगल आ जाए कॉर्नर पे भी। और इसको दबा दबा के हमें राउंड शेप में कर लेना है और फिर इसको मैं हमें बड़ा सा एक पराठा बना के रेडी कर लेना है। तो ये हमारा जो है थर्ड पराठा भी रेडी हो गया। और यहाँ हम चलते हैं चौथा जो है हमारा पराठा, जो कॉमन है, सभी अपने घर में बनाते हैं। इसको हाथों से हम एक कटोरी के शेप में पहले इसको बना लेंगे और स्टफिंग को नीचे की तरफ दबाते हुए और आटे को हमें ऊपर की तरफ थोड़ा सा ऊपर करना है हाथों की सहायता से और स्टफिंग को अंदर की तरफ। और यहाँ पे मेरा आटा बहुत ज़्यादा एक्स्ट्रा नहीं था, इसलिए मैंने, अगर ज़्यादा है आपका आटा एक्स्ट्रा तो उसको कट करके निकाल दीजिए। मेरा बहुत ज़्यादा नहीं था इसलिए मैंने नहीं निकाला। और फिर इसको भी मैं सूखे आटे के सहायता से राउंड शेप में मैं बना के रेडी कर लूँगी। तो चार तरीके से मैंने आपको पराठा बता दिया और इसमें जो ही इजी लगे वही आप बना सकते हैं। जो बैचलर हैं उनको नहीं आता तो उनके लिए मैंने बहुत तरीके बता दिए हैं, तो कोई भी तरीका जो ही उनको इजी लगे आलू पराठा बना के इंजॉय कर सकते हैं। और फिर मैं इस पर घी लगा लगा के पहले इसको अच्छे से सेक लूँगी और इसको मीडियम फ्लेम पे आप इसको फ्राई सेक, ये आटे को सेकिए, बहुत ज़्यादा हाई पे नहीं, जल जाएगा और फिर वो कड़क हो जाएगा। और इसको दबा दबा के हमें दोनों बगल से सेक लेना है। और ये पराठा जो है हमारा रेडी हो गया। और देखिए कितना सुंदर फूल रहा है। सेकंड पराठे को भी मैंने बना लिया इसी तरीके से और ये बहुत टेस्टी लगता है खाने में भी। तो आप इस तरीके से ज़रूर एक बार बनाइए। और इस तरीके से तरीके से मैंने अपने सारे पराठे को बना बना के रेडी कर लिया। और इसको मैंने रायता और सॉस के साथ मैंने सर्व किया। आप चाहें तो दही भी ले सकते हैं। तो अगर आपको आज का वीडियो और मेरे पराठा, आलू पराठा बनाने की का तरीका और रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज़ आप मेरे वीडियो के नीचे लाइक का बटन क्लिक कर दीजिए और सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। Stay happy and healthy.